आज हम सीखेंगे Algebra के अलग पैटर्न को। आ, पिछली वीडियो में हमने सीखा कि जितना भी हम ले रहे थे एक्सप्रेशन, जो भी व्यंजक ले रहे थे वो एक जैसा होता था। यानी कि कहने का मतलब मान लीजिए कि हम पहले दिए three x minus two x है ना, प्लस फोर एक्स ऐसे करके देते थे, ठीक है, ये इस तरह से देते थे। या फिर आपको हम बताए हैं four y plus two y plus three y ऐसे बताए हैं, ठीक है। इस तरह का आपको हम बता चुके हैं पिछले वीडियो में। तो बात ये है कि अब तक जो भी पिछली वीडियो में हमने आपको बताया है उसमें क्या बताया है, क्या एक कॉमन बात देखने को मिला कि जो भी क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन या फिर ये या फिर आ, या फिर ये रहे या ये रहे, कोई भी क्वेश्चन हो, तो जो भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में क्या देखने को मिल रहा है कि x है यहाँ पे और जितना भी है सब में x ही शामिल है, है ना। यानी कि इसमें भी x शामिल है, इसमें भी x शामिल है, इसमें भी x शामिल है, है ना। उसी तरह से अगर इस वाले क्वेश्चन में देखें तो इसमें y शामिल है, इसमें y शामिल है, इसमें भी इसमें भी y शामिल है। यानी कि जितना भी कुछ लिख रहे हैं उसमें सारा कुछ एक ही तरह का चीज़ है। क्या है, सब में y शामिल है, इसमें x है तो सब में x ही शामिल है, मतलब जितना भी कुछ लिखा हुआ है इसमें सब में x शामिल है, है कि नहीं। तो ये आपने सीखा। लेकिन आज जो रहेगा क्या रहेगा कि क्वेश्चन में x भी रहेगा y भी रहेगा, दोनों चीज़ें रहेगी, x भी रहेगा y भी रहेगा। जैसे मान लीजिए ये थ्री एक्स है प्लस टू एक्स है माइनस टू वाई है, ये है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको देगा और कहेगा इसका, इसको सॉल्व करें, सॉल्व करने के लिए बोलेगा। तो इसमें आपको क्या नया बात लिख गया, ले दिख गया कि x वाला भी टर्म्स है और y वाला भी टर्म्स है, ठीक है, x वाला भी टर्म्स है और y वाला भी टर्म है, ठीक है। अकेला हम अगर कुछ भी Algebra में बोलते हैं, Algebra में अकेला हम कुछ भी बोलेंगे तो नंबर नहीं बोलेंगे। अब जैसे कि आप नहीं जानते थे तो आप क्या बोलते हैं, ये कितना नंबर है, ये बोलते कितना नंबर है, ये ये नंबर नहीं है। नंबर किसको कहते हैं? नंबर जिसको सिर्फ अकेला थ्री है तभी ना नंबर हुआ। ये नंबर आप, आप इसको नहीं कहेंगे Algebra में। अगर Algebra में कोई भी क्वेश्चन है, Algebra का क्वेश्चन में आप नंबर नहीं बोलेंगे अगर उसमें कोई और वेरिएबल शामिल है तो। वेरिएबल, वेरिएबल किसको कहते हैं? एक्स वाई, यानी कि नंबर को छोड़ के और भी कुछ है तो वो वेरिएबल है। तो अगर वेरिएबल अगर शामिल है किसी भी नंबर के साथ तो आप उसको, उस पूरे नंबर को आप पूरे जो भी एक्सप्रेशन है उसको आप नंबर नहीं बोलेंगे, उसको टर्म बोलेंगे, ठीक है। टर्म, टर्म लिख भी देते हैं आपको, T E R M, term बोलेंगे, ठीक है। ये टर्म हुआ। तो चलिए आगे फिर देखते हैं। जैसे था three x plus two y, two x minus two y, ये क्वेश्चन है, इसको बनाना है। तो इसमें जितने भी टर्म हैं, जितने भी टर्म्स हैं उसमें क्या है, इसमें x भी शामिल है और इसमें y भी शामिल है। तो कैसे बनेगा, तो कैसे बनेगा? अगर हम कहते थे कहते थे कि भाई ये तीन एक्स है और दो एक्स और भी आ गया तो आपको क्या, कितना एक्स हो गया, फाइव एक्स हो गया। तो यहाँ तक तो चलो आप बना लोगे, ये फाइव एक्स हो गया, ठीक है। लेकिन इस फाइव एक्स में टू वाई घटाएंगे तो क्या आएगा, इस फाइव एक्स में टू वाई घटाएंगे तो क्या आएगा। अब बात ये है कि पहले वीडियो में जो आपको हम सिखाए, सपोज़ आपको अगर फाइव एक्स है और इसमें घटाने कह दिए टू एक्स, तो आप कहेंगे कि भाई फाइव एक्स था और उसमें टू एक्स हम घटा दिए तो थ्री एक्स मेरे पास बचा, यानी इसका आंसर हो गया थ्री एक्स, यानी कि एक्स ही था और उसी एक्स में हम, हम जो है एक्स को ही घटाए। कहने का मतलब मेरा ही है, X ही था और उसी x में हम x को ही घटाए, यहाँ पे ये बात है, ठीक है। यहाँ क्या है, आपके पास टोटल फाइव एक्स था और उस फाइव एक्स में आपने टू एक्स घटाया, तब तो आप थ्री एक्स घटा दिए। लेकिन यहाँ पे जो फंडा है, यहाँ क्या है, यहाँ है कि फाइव एक्स है लेकिन उसमें आपको कर रहा है टू वाई घटाने, तो कैसे होगा? यानी आपके पास था फाइव एक्स तो आपको उसमें टू वाई घटाना है, तो कैसे घटाएंगे, ठीक है। इसको हम फिर से लिख देते हैं यहाँ पे five x minus two y. तो पता है यहाँ पे कौन सा कहानी, कहानी वही है कि अगर हमसे कोई पैसा मांगने, सपोज मेरे पास कोई पैसा आया मांगने के लिए, ठीक है, तो पैसा मांगने आया लेकिन वो गलत आदमी के पास मांगने आए आ गया, गलती से मेरे पास मांगने आ गया। कहने का मतलब वो जिसको पैसा दिया था उसी से वो मांगने जाएगा ना। सपोज एक आदमी किसी को पैसा दिया, ठीक है, सपोज कोई इंसान किसी को पैसा दिया किसी दूसरे को, और वो वो क्या किया इंसान, पैसा मांगने के लिए, अपना पैसा वापस मांगने के लिए मेरे पास आ गया, दिया किसी और को पैसा लेकिन मुझसे मांगने आ गया, तो मैं नहीं दे पाऊँगा ना, मैं नहीं दूंगा ना उसको पैसा। मतलब ये नॉर्मल यही होगा ना कि अगर आप आपका पैसा कोई और लिया है, जो लिया है उससे आप मांगने जाएंगे, वो आपको पैसा देगा, लेकिन आप उससे ना मांग के मुझसे मांगने आ रहे हो तो आपका पैसा मैं कैसे दूंगा, ठीक है। यही बात यहाँ भी है। तो ये x है, तो ये x है और ये टू वाई आ गया इससे मांगने के लिए, तो इसके पास तो y वाला कोई चीज़ ही नहीं है, ठीक है। ये फाइव के पास, इस फाइव के पास y वाला तो कोई चीज़ ही नहीं है, तो y से ही कैसे किसी को कुछ दे सकता है। अगर मेरे पास सपोज़ मेरे पास एक फ़ोन है, तो फ़ोन है तो चलो मुझसे कोई फ़ोन मांगेगा तो मैं फ़ोन दे सकता हूँ, लेकिन मेरे पास फ़ोन के अलावा कुछ नहीं है और मुझसे कोई टीवी मांगेगा तो मैं टीवी नहीं दे पाऊँगा ना, क्योंकि मेरे पास टीवी है ही नहीं, ठीक है। तो कुछ भी नहीं हम कर पाएंगे, वैसे के वैसे ही रह जाएगा, वो मांग के ही कुछ फ़ायदा नहीं है, ठीक है, कुछ भी नहीं होगा, हम उसको दे ही नहीं पाएंगे, मेरे पास टीवी है ही नहीं। मेरे पास अगर फ़ोन है, मेरे पास सपोज़ फ़ोन है और फ़ोन मांगा तो फ़ोन भले ही हम दे सकते हैं, ठीक है। यही बात यहाँ पे है। तो इस फाइव एक्स के पास तो वाई है ही नहीं, इस फाइव एक्स के पास वाई है ही नहीं, तो ये कैसे देगा, नहीं देगा ना। तो कहने का मतलब मेरा है ये नहीं देगा तो नहीं देगा तो ये कुछ भी नहीं होगा। अगर ऐसा अगर लिखा हुआ रहे दो जाति का, दो या दो से अधिक जाति का रहे, ठीक है, किसी दो जाति के बीच दो तरह के टर्म्स, दो तरह का टर्म्स जिसमें अलग अलग वेरिएबल रहे, दो तरह का टर्म्स है, एक ये है एक ये है, और, और उन सारे टर्म में अलग अलग तरह का वेरिएबल यूज किया हुआ है, गया है। वेरिएबल आपको पिछले वीडियो में बताएं, V A R I B sorry variable, ठीक है, वेरिएबल हो सकता है स्पेलिंग गलत हो तो स्पेलिंग पर ना जाए। कुल मिलाकर वेरिएबल मतलब कहने का मतलब ये एक्स है ये वाई है, इसको वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। तो दो तरह का, दो अलग अलग तरह का वेरिएबल यूज किया हुआ, किया गया है। अगर किसी एक्सप्रेशन में दो अलग अलग तरह का वेरिएबल यूज किया गया है तो वो घटेगा या जुटेगा, यानी कहने का मतलब या तो ऐड करो या तो जोड़ो, ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, वो हमेशा अपने अपने वेरिएबल वाले के साथ ही कुछ भी काम करेगा, ठीक है। अपने अपने वेरिएबल के साथ ही वो करेगा काम, जोड़ जोड़ या घटाओ, जोड़ने या घटाने का काम कहीं भी रहे तो इस कंडीशन में हमेशा अगर उसी वेरिएबल का कोई अंग, कोई टर्म्स है तो उसी के साथ कुछ भी काम होगा, ठीक है। बाकी दूसरे वेरिएबल वालों के साथ उसका कोई रिश्ता नहीं रहेगा। सपोज अगर रहे five x minus two y plus three x, ठीक है, प्लस थ्री एक्स, और इसी में हम एक चीज़ और ऐड कर देते हैं, प्लस फोर वाई, ये ऐड कर देते हैं। चलिए इतना, ये एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, यह एक एक्सप्रेशन है जिसको आ, ये एक एक्सप्रेशन है। तो इसमें क्या है, सारा रूल सिंप्लीफिकेशन का ही है, कुछ भी नया रूल नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों तो होगा ही नहीं कुछ भी, क्योंकि क्या हम बोलें, कोई भी अलग अलग तरह का वेरिएबल है तो वो अपने अपने वेरिएबल के साथ कुछ भी होगा, या तो जुड़ेगा या तो घटेगा। मैं गुना और भाग की बात नहीं कर रहा हूँ, गुना भाग तो किसी के साथ भी होता है, चाहे किसी भी जाति का रहे, किसी भी वेरिएबल का रहे, गुना भाग हम किसी के साथ कर सकते हैं, लेकिन हम गुना भाग की बात नहीं कर रहे हैं, हम गुना भाग की बात नहीं कर रहे हैं। हम किसकी बात करें, या तो जोड़ने वाला बात या तो घटाने वाला बात, ठीक है। जोड़ने और घटाने के कंडीशन में आपको करना क्या है कि जिसका जो जो वेरिएबल एक जैसा है उसको एक जैसा कर दें पहले, ठीक है। चलिए वो काम करते हैं।
तो ये वेरिएबल x वाला वेरिएबल है, ये भी x वाला वेरिएबल है, इसको एक साथ कर देते हैं तो ये फाइव एक्स। हाँ, चिन्ह याद रखिएगा, चिन्ह हमेशा से सिंप्लीफिकेशन में आपको चिन्ह के बारे में फोकस कराए थे, जो साइन है उसके बारे में फोकस कराए थे, और वो साइन Algebra में ज़बरदस्त ढंग से यूज होने वाला है। और जो भी वहाँ पे जिस चीज़ का प्रैक्टिस नहीं हो पाया ज़्यादा, यहाँ पे हो जाएगा आपका, यानी कि साइन का यहाँ पे प्रैक्टिस पूरा होगा। साइन का खेला यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त ढंग से होगा Algebra में, साइन का यानी चिन्ह का। तो ये फाइव एक्स है और ये है थ्री एक्स। तो किसी को भी, यानी कि इस थ्री एक्स को हम इस फाइव एक्स के साथ में करने जा रहे हैं, है ना। ये जो थ्री एक्स है, इस थ्री एक्स को हम फाइव एक्स के साथ करने जा रहे हैं, इस दोनों को एक साथ करने जा रहे हैं। तो किसी को भी आप कहीं भी जाके लिख दो, किसी को भी आप कहीं भी जाके लिख दो, लेकिन आपको ध्यान का क्या रखना है कि जिसका जो चिन्ह है, या फिर इंग्लिश में इसको कहते हैं साइन, चिन्ह को ही कहते हैं साइन। तो जिसका जो साइन है वो साइन कभी नहीं बदलेगा। वो साइन जहाँ पे था, जहाँ पे उसका साइन शुरू में था, वही साइन हमेशा रहेगा, ठीक है, वही साइन हमेशा रहेगा। ये जैसे ये थ्री एक्स क्या है, तीसरे तीसरे वाले स्थान पे लिखा हुआ है, यानी कि ये पहले स्थान पे, ये दूसरे स्थान पे और ये तीसरे स्थान पे लिखा हुआ है। लेकिन अब इसके साथ कर देंगे तो ये दूसरे स्थान पे चला जाएगा ना, दूसरे स्थान पे चला जाएगा। लेकिन हमने क्या किया, ये थ्री एक्स का क्या साइन है ये ध्यान दीजिए, इस थ्री एक्स का क्या साइन है, प्लस। इस थ्री एक्स का क्या साइन है, प्लस। तो हम कहीं भी थ्री एक्स को लेके उठा के लेके चले जाएं, लेकिन प्लस उसके साथ में ही हमेशा रहेगा, ठीक है। कहने का मतलब साइन उसका हमेशा साथ में ही रहेगा। अगर ये प्लस की जगह पे माइनस भी होता तो माइनस थ्री एक्स के साथ में ही हमेशा रहता है, ठीक है। तो ये थ्री एक्स था और थ्री एक्स के साथ में ये है प्लस का साइन, हम नहीं छोड़े हैं, उसी के साथ में ही हम लिखे हैं, ठीक है। और अब इसको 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 साथ कर दिए, इसको थ्री एक्स एक्स वाला वेरिएबल को साथ कर दिए, अब वाई वाई वेरिएबल वाला को साथ कर देंगे। तो देखिए ये टू वाई दूसरे स्थान पे है, है ना। तो अब हम क्या कर रहे हैं, थ्री एक्स के बाद ही उसको लिख पाएंगे, तो थ्री एक्स के बाद लिख पाएंगे। तो क्या है उसका साइन यहाँ पे क्या है, माइनस है। तो टू वाई का साइन क्या है, माइनस है। देखें क्या बोल रहे हैं, टू वाई, गौर कीजिए, टू वाई, टू वाई का क्या साइन है आप बताइए, टू वाई का क्या साइन है, तो आप कहेंगे टू वाई का साइन है माइनस। किसी भी ए, किसी का भी साइन उसके लेफ़्ट साइड में यानी कि बायां साइड में होता है, ठीक है। तो साइन हमेशा उसके साथ में ही रहेगा, साइन को कभी भी हटाएंगे नहीं। कहीं कहने का मतलब ये है माइनस है तो ये नहीं कि गलती से इस टू के जगह पे माइनस टू के जगह पे प्लस टू लिख देंगे, ऐसा कभी नहीं करेंगे, ठीक है, ये माइनस ही रहेगा। तो आगे आगे बनाते हैं। आगे क्या है, फिर ये फिर बच गया फोर वाई, तो फोर वाई का जो साइन है वो साइन हमेशा लिखा रहेगा, ये ये लिखा गया। अब जैसे पिछले वाले वीडियो में जो रूल बताया गया उस रूल के मुताबिक आप बना दें, कोई भी टेंशन नहीं है। क्या है, ये था फाइव एक्स, ठीक है, इस फाइव एक्स में थ्री एक्स और आ गया तो कितना एक्स हो गया, एट एक्स, ठीक है। ठीक उसी तरह से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप फंस सकते हैं, हालांकि फंसने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको सिंप्लीफिकेशन में सारी बातें बता चुका हूँ। क्या है यहाँ पे, ये है माइनस टू वाई, यानी कि ये छोटा है माइनस टू वाई, ये माइनस टू वाई है और ये है फोर वाई, इसको ऐड करना है या फिर जो भी कहें कुछ भी करें। तो यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आपको क्या लग रहा है, आपको क्या लग रहा है कि इसको ऐड करेंगे तो क्या लिखा जाएगा, सिक्स वाई, सिक्स वाई लिखा जाएगा। बिल्कुल भी नहीं, ये गलत है, सिक्स वाई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि रूल आपको क्या बताए हैं, क्या आपको रूल बताया गया है कि अगर एक तरफ माइनस का साइन रहे और दूसरी तरफ प्लस का साइन रहे तो क्या होगा, चिन्ह लिखाएगा बड़ा का, ये बड़ा है फोर वाई बड़ा है, इसका चिन्ह लिखाएगा प्लस का चिन्ह लिखाएगा, और काम होगा घटाव का, काम होगा घटाव का, यानी कि इस फोर वाई में यानी बड़ा वाला में आप टू वाई को घटा दें, यानी कि फोर वाई में टू वाई को हम घटा देंगे तो बचेगा टू वाई, है ना। यहाँ तक तो आप समझ गए, उम्मीद करते हैं कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे। तो चलिए इसी को हम फिर से ऊपर बताते हैं, इसको हटा के।
देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हम यहीं पे साथ ही साथ कर देंगे वो काम, जो काम अभी हमने किया यहीं पे करेंगे, ठीक है। ये नहीं कि आपको अलग जगह पे लिखना है। तो क्या करना है, देख लिए दोनों तरफ माइनस, एक तरफ माइनस है और दूसरी तरफ प्लस है, तो चिन्ह लिखाएगा, जो बड़ा है ये बड़ा है तो इसका चिन्ह लिखा गया प्लस। अब काम होगा घटाव का, घटाएंगे तो हमेशा बड़ा को ऊपर करके, मतलब बड़ा में छोटा को घटाएंगे, ये बड़ा है फोर वाई और ये छोटा है टू वाई, तो इसको घटाएंगे तो फोर वाई में टू वाई घटेगा तो कितना वाई बचेगा, कल ही बता दिए ये चीज़, इस तरह का हिसाब कल ही बता दिए, तो बचेगा टू वाई, ठीक है, ये हो गया। देखिए लोग अब यहाँ पे जाके कंफ्यूज हो जाते हैं, जिनको, जिनका मैथ कमज़ोर होता है वो ऐसे ऐसे ही जगहों पे, ए, ऐसे ऐसे ही छोटे छोटे चीज़ों का नॉलेज नहीं रहता है, ऐसे ही छोटे छोटे नॉलेज के अभाव के कारण उनको मैथ मजबूत, मतलब मैथ उनको, उनको बहुत ही टफ लगने लगता है। ये यही छोटा छोटा चीज़ जो है लोगों को मैथ में कॉन्फिडेंस जगाता है। यहाँ पे अब लोग क्या कर देता है, क्योंकि ये चीज़ बारीकी से नहीं बताया गया है, तो आ तो लोग क्या करेगा, इसको ऐड कर देगा, ऐड करके लिख देगा टेन। अब कंफ्यूज हो जाएगा कि एक्स लिखें कि वाई लिखें, तो कितना कोई तो ऐसा ऐसा महानुभाव आएगा कि एक्स वाई दोनों लिख देगा, एक्स भी है वाई भी है, दोनों लिख दिया, ठीक है। तो ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। क्या आपको अभी अभी हम सिखाए हैं कि कभी भी प्लस या माइनस यानी कि जोड़ने का घटाने का काम कभी भी अलग-अलग वेरिएबल वालों के साथ नहीं होता है। अलग-अलग, ध्यान दीजिए क्या बोल रहे हैं, कभी भी जोड़ने या घटाने का काम अलग-अलग वेरिएबल वालों के साथ नहीं होता है, ठीक है। मैं गुना और भाग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जोड़ और घटाव की बात कर रहा हूँ। कभी भी जोड़ने और घटाने का काम अलग-अलग तरह के वेरिएबल के साथ नहीं होगा, यानी कि ये x का, ये जो वेरिएबल है x वाला है और ये जो वेरिएबल है y वाला है, यानी ये दोनों कभी भी ऐड नहीं होगा, कभी भी ऐड नहीं होगा। नहीं ऐड होगा तो अब क्या करें भाई, नहीं ऐड होगा तो नहीं कुछ करेंगे, बस हो गया, वही आंसर हो गया हमारा, आंसर यही हो गया, ठीक है। हमारा आंसर हो गया eight x plus two y, ठीक है, यही हो गया हमारा आंसर, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। चलिए अगला एग्जाम्पल फिर लेते हैं।
उम्मीद करते हैं आपको अच्छी तरह से समझ में आ रही होगी। आपको आपको भले ही ये चीज़ आसान अभी लग रहा हो, आपको आसान लग रहा होगा क्योंकि आपको बताया ही जा रहा है इतना आसान तरीका से कि आपको पूरा हलवा की तरह समझ में आ रहा है। अब यही चीज़ आप अगर मैथ में अब तक कमज़ोर हैं तो कमज़ोर इसलिए हैं क्योंकि यही चीज़ बारीकियों के साथ आपको नहीं बताया गया है। ये छोटी सी बात नहीं बताई जाती है जो जिसके कारण या, या बताई नहीं गई या फिर आप समझ नहीं पाए इस पे फोकस करके, तो इसलिए आपको दिक्कत हुआ। लेकिन आज के बाद अब आपको ये सब में दिक्कत नहीं होगा। चलिए अगला एग्जाम्पल लेते हैं। अगर हमारे पास रहे थ्री एक्स, चलिए इस बार y को पहले लिखते हैं, three y minus two y plus four x minus y, ये है। तो अब क्या करेंगे, तो जितने भी एक तरह का वेरिएबल है, माना कहने का मतलब अपना अपना वेरिएबल वाला को हमेशा साथ में कर देना है, ठीक है। तो ये दोनों तो साथ में है y वाला, लेकिन यहाँ पे जो y वाला है ये अलग है, तो इसको हम साथ करेंगे, ठीक है, साथ करेंगे। और बाकी x अकेला है, अकेला है तो अकेला ही रहने देना है, उसमें हमको कुछ भी नहीं करना है, वो किसी के साथ नहीं जाएगा, वो जहाँ है वहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे करते हैं three y minus two y, और अब इस y को हमको इस y वाले के साथ लाना है, तो हम क्या बताएं, इस y का साइन क्या है, माइनस है, तो इस ये साइन कभी भी चेंज नहीं होगा, यहाँ भी आएगा तो माइनस वाई ही लिखाएगा, ठीक है, यहाँ भी आएगा तो माइनस वाई ही लिखा जाएगा। और बच गया अब ये, तो ये बच गया तो इसको लिख देंगे फोर एक्स, ठीक है। उम्मीद करते हैं इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, अब हमको इतना तक का मामला फिट करना है। अब इतना तक का मामला फिट करना है, तो इतना तक का मामला फिट करने के लिए आप तो आपको क्या करना होगा, सिंप्लीफिकेशन ये समझ लिए आपके पास एक अलग तरह का हिसाब है आपके पास, ठीक है। तो अलग, तो इस हिसाब को आपको अब बनाना है, ये मान के चलें, तो कैसे बनाइएगा, तो आपको बताया गया है कि प्लस वाला साइन वाला ये अकेला है, ये थ्री वाई का साइन क्या है, प्लस है, और टू वाई का साइन क्या है, माइनस है, और इस वाई का साइन क्या है, माइनस है। तो आपको दो तरीका बताया गया है, दो तरह से याद कर सकते हैं आप इसको कैसे बनाया जा सकता है, दो तरह से। क्या, एक तरह तो आपको ये बताया है कि जितने भी प्लस वाला है उसको अकेला आपको करना है और जितने माइनस वाला है उसको अकेला कर दें। तो ठीक वही बात, ये प्लस वाला है तो ये अकेला ही है तो अकेला ही लिखा जाएगा, और जितने भी माइनस वाला है यानी कि ये माइनस है और ये माइनस है, ठीक है, एक्स वाला को इसमें शामिल नहीं करेंगे, एक्स वाला का अपना दुनिया है, ये एक्स इसके दुनिया में कभी भी शामिल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये अलग वेरिएबल का चीज़ है। तो, तो इसको अकेला कर देंगे तो हो जाएगा माइनस थ्री वाई, ये माइनस वाला हो गया, plus four y, four x, sorry four x, ये हो गया। तो अभी हम इस फोर एक्स को नहीं लिखते हैं, क्यों नहीं लिखते हैं, क्योंकि आपको हम क्या बताएं कि आप दो तरह से इसको याद करके बना सकते हैं। तो ये एक तरीका था, इस तरीका से आप इसको लिख, लिख सकते हैं, ऐसे इसको आप इस तरह से लिखें। या एक क्या तरीका है, क्या तरीका है, ये तो अकेला प्लस वाला है तो प्लस वाला लिख दिए यहाँ पे थ्री वाई। अब बचा ये, ये, ये बचा, ये दो को बचा, ये दोनों के लिए हमने एक रूल बताया था। क्या रूल बताया था, अगर, अगर दोनों तरफ माइनस का साइन रहे, अगर दोनों तरफ माइनस का साइन रहे तो चिन्ह तो लिखाएगा जो बड़ा है, यानी कि ये बड़ा है, इसका चिन्ह है माइनस, तो माइनस यहाँ पे हम लिख दिए, ठीक है। और काम होगा जोड़ने का, यानी कि इस टू वाई में वाई को जोड़ देंगे तो थ्री वाई हो जाएगा। देखिए वही, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, कंफ्यूज होने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, यानी कि आपको कोई भी तरीका जो आसान लगे वो आप करें, ठीक है, जिस भी तरीका से आपको याद आता है। तो ऐसे तो आपको Algebra में उस तरीका से ही आपको याद आएगा, ये वाला तरीका, जैसे अगर दोनों तरफ माइनस का साइन रहे तो चिन्ह लिखाएगा जो बड़ा है उसका और काम होगा जोड़ का, ठीक है। ये वाला ही आपको फॉलो करना है हर हमेशा, ठीक है। तो आप इसमें कभी भी गलती नहीं करेंगे। तो ये हो गया। अब लिखते हैं जाके जो बचा हुआ है प्लस फोर एक्स उसको लिखते हैं, जो बचा हुआ है जो जैसे है वैसे उसको उतार देंगे, ठीक है। यही हम सिंप्लीफिकेशन में सीखे हैं कि जो बचा हुआ है जैसे है उसको वैसे उतार देंगे। अब यहाँ पे एक ही तरह का वेरिएबल है तो घटाने का काम तो होगा ही। तो क्या है यहाँ पे थ्री वाई में हम थ्री वाई को ही घटा रहे हैं, यानी जितना था उतना ही घटा दिए तो हमारे पास तो जीरो बचेगा, ठीक है। उतना में उतना को ही घटाते हैं, यानी कि एक ही जैसा चीज़ को आपस में जब घटाते हैं तो वो हमेशा जीरो आता है, यानी ये हो गया ज़ीरो। तो यहाँ पे ज़ीरो लिख के आप प्लस लिख सकते हैं फोर एक्स, ठीक है, ज़ीरो लिख के हो गया फोर एक्स। अब यहाँ पे देखिए ज़ीरो मतलब कुछ नहीं, ज़ीरो मतलब कुछ नहीं, यानी इस ज़ीरो को आप लिख नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, तो यानी बच गया अकेला ये फोर एक्स, इस फोर एक्स यही हो गया हमारा आंसर। लेकिन आप एक सवाल यहाँ एक आपके मन में शायद उठ रहा होगा कि इस फोर एक्स का साइन है प्लस, तो आपने बताया कि कभी भी साइन किसी का भी साइन आप हटा नहीं सकते हैं, यानी प्लस है तो इसके साथ में हमको प्लस का साइन लिखना चाहिए था, है ना। आपके सवाल आपके मन में ये शायद सवाल आ रहा होगा, लेकिन आपको हम पहले ही बताए हैं कि प्लस का साइन तभी लिखाता है जब उसके लेफ्ट साइड में और भी कुछ रहेगा तब। तो ये फोर एक्स है और फोर एक्स के साइड में कुछ भी नहीं है तो नहीं लिखा गया, यानी कि इसका साइन प्लस ही है, ये प्लस चेंज नहीं हुआ। ये नहीं कि प्लस के बदले में माइनस इसका साइन है, इसका साइन प्लस ही है, बल्कि ये प्लस का साइन हाइड है, ठीक है, यहाँ पे हाइड है, ठीक है। तो हमारा आंसर इसका हो गया फोर एक्स। चलिए अगला एग्जाम्पल लेते हैं। अगला एग्जाम्पल किस तरह का लें, चलिए इसी क्वेश्चन को एक बढ़ा देते हैं थोड़ा सा, जैसे थ्री वाई, ठीक है, प्लस फोर एक्स, ठीक है, माइनस टू वाई, ठीक है, और यहाँ पे देते हैं प्लस फाइव एक्स, ठीक है, और यहाँ पे दे दिए minus plus x, sorry x नहीं वाई देते हैं, वाई, ठीक है, और फिर दे दिए माइनस थ्री वाई। ये है हमारा क्वेश्चन, इसको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे?
सॉल्व देखिए कैसे करते हैं। क्या करना है, अलग अलग तरह का वेरिएबल यहाँ भी है, y है, x है, y है, x है, y है, y है, ठीक है। अलग अलग तरह का वेरिएबल है, तो जितने भी अलग अलग तरह का वेरिएबल है तो सबको अपना अपना तरह का जो वेरिएबल उसको एक साथ करना है। तो अब चलिए हम y y वाला को एक साथ कर देते हैं, फिर x x वाला को एक साथ करेंगे, तो ये हो गया थ्री वाई, फिर एक ये हो गया टू वाई। तो टू वाई ध्यान रखिएगा क्या कि ये जो टू वाई है इसका साइन माइनस है, तो माइनस का साइन हमेशा लिखा जाएगा, ठीक है। और फिर हो गया plus y minus three y plus four x plus five x, ठीक है। ये रहा, हम एक साथ सबों को कर दिया। अब क्या करना है, अब इस y वाला हमारा अलग दुनिया है और ये x वाला अलग दुनिया है, ठीक है। तो कुछ भी नया नहीं है, आपको सिंप्लीफिकेशन का जो रूल है वो रूल के मुताबिक काम करें। क्या करना है, ये थ्री वाई का साइन है प्लस और ये टू वाई का साइन है माइनस, इस y का साइन है प्लस और इस थ्री वाई का साइन है माइनस, यानी कि किसी का साइन प्लस है, किसी का साइन माइनस है, ठीक है। किसी का साइन प्लस है, किसी का साइन माइनस है, तो अलग अलग तरह का साइन मिल गया, दो तरह का साइन मिल गया, प्लस का भी और माइनस का भी। तो यहाँ पे कौन क्या करना होगा, पहले यहाँ पे हमको सबसे पहले करना होगा कि प्लस प्लस वाला को एक साथ और माइनस माइनस वाला को एक साथ, ठीक है। तो थ्री वाई और ये वाई प्लस में है तो प्लस वाई और माइनस टू वाई, ठीक है, और माइनस थ्री वाई, ठीक है। और बाकी जो जैसे है वैसे लिख दें, इसमें तो कोई टेंशन ही नहीं है क्योंकि ये तो प्लस में ही है, एक्स वाला, एक्स वाला तो दोनों प्लस में ही है, तो हमको कुछ भी टेंशन नहीं है, लिख देना है। तो आगे बनाते हैं इक्वल के साइन, प्लस प्लस वाला को अकेला कर दिए, जोड़ दिए, तो ये हो गया फोर वाई। जब सिर्फ प्लस का साइन है तब कुछ कुछ भी टेंशन नहीं है, बस आप जैसे जोड़ते थे आप जोड़ दें, यानी कि इसमें भी प्लस का साइन था, इसमें भी प्लस का साइन था, तो फटाक से हम फोर वाई लिख दिए, ठीक है, कोई टेंशन नहीं। टेंशन तब होता है, आपको रूल तब याद लाना है दिमाग में जब माइनस शामिल हो जाए, माइनस शामिल हो जाए, ठीक है।
माइनस शामिल हो जाए। तो यहाँ पे क्या है, अब या इस दोनों पे चलते हैं। इस दोनों में क्या है, दोनों तरफ माइनस का साइन है, तो, तो रूल याद कीजिए, चूँकि माइनस आ गया तो आपको रूल याद करना है। माइनस आ गया तो क्या बताए थे, अगर दोनों तरफ माइनस का साइन रहे तो चिन्ह लिखाएगा जो सबसे बड़ा है, यानी थ्री वाई सबसे बड़ा है तो इसका चिन्ह है माइनस, तो माइनस लिख दिए। और काम होगा जोड़ का, ठीक है, काम होगा जोड़ का, यानी जोड़ने का काम। तो ये टू वाई में थ्री वाई जोड़ देंगे तो हो जाएगा फाइव वाई, ठीक है, ये हो गया। अब, अब चलते हैं इधर, इधर भी साथ ही साथ काम कर ही देते हैं। यहाँ तो का और आ, क्या कहते हैं, का और डिवीज़न और मल्टीप्लिकेशन वो लफड़ा यहाँ पे नहीं है कि का है तो का का काम पहले करना है। यहाँ प्लस माइनस सब अपना अपना जाति का है में ही काम होता है, तो इसका जो भी काम करेंगे इस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा वाई वाला में, तो इसको आप आ, काम उसी समय करके निपट सकते हैं, टाइम बचेगा। तो ये फोर एक्स है, प्लस वाला साइन है, तब तो कोई टेंशन नहीं है, कोई भी रूल याद करने की ज़रूरत नहीं है। फोर एक्स में और फाइव एक्स, तो फटाक से जोड़ दें तो पाँच चार नौ, यानी कि फोर एक्स में फाइव एक्स जोड़ेंगे तो नाइन एक्स हो जाएगा, लेकिन चिन्ह तो लिखाएगा प्लस, क्यों? हाँ, ये हमेशा ध्यान रखिए, उतना क्या, हमेशा ध्यान रखिए जो बड़ा रहता है उसी का साइन हमेशा लिखा जाता है। तो ये फाइव एक्स की चूँकि बड़ा था तो इसका साइन था प्लस, तो प्लस लिख दिए, और जोड़ने के बाद तो नाइन एक्स होगा ही, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये वाई वाई, ये जो वाई है एक ही जाति का है, तो इस दोनों में काम होगा, एक ही तरह का वेरिएबल है तो वो दोनों में काम होगा। तो देखिए क्या है, देखिए माइनस वाला है तो रूल बस आपको याद करना है, माइनस वाला है तो रूल आपको याद करना है। क्या है देखिए, चूंकि ये छोटा है और ये बड़ा है, यानी कि छोटा में हम बड़ा को घटाते हैं, छोटा में बड़ा में घटाना है हमको, छोटा में बड़ा को घटाना है, छोटा में बड़ा घटाना है, तब तो एकदम रूल आपको दिमाग में लाना ही है, ठीक है। क्या रूल लाना है कि अगर एक तरफ प्लस का साइन रहे और दूसरी तरफ माइनस का साइन रहे तो चिन्ह लिखाएगा जो सबसे बड़ा है, ठीक है। तो बड़ा ये है, इसका चिन्ह लिखा लिख दिया माइनस, और काम क्या होगा, क्या होगा आप बताएं, याद होगा आप, आ, ये चीज़ आपको याद करवाए थे, क्या चीज़ का काम होगा आप जवाब दें, आप मन ही मन जवाब दें या कैसे भी हम जो पूछ रहे हैं जवाब दें कि अगर एक तरफ प्लस का साइन रहे दूसरी तरफ माइनस का साइन रहे तो क्या होता है, बोलें आप, आप बोलें, ये मत समझें कि आप मोबाइल पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो बोलने की ज़रूरत नहीं, बोलिए, इसका साइकोलॉजिकल इफेक्ट है, ठीक है, हम कुछ सोच के पूछ रहे हैं। तो बोलिए क्या होगा अगर एक तरफ प्लस होगा दूसरी तरफ माइनस होगा, क्या होगा?
हाँ गुड। क्या होगा, अगर एक तरफ प्लस है दूसरी तरफ माइनस है तो चिन्ह लिखाएगा जो सबसे बड़ा है और काम होगा घटाव का, ठीक है। तो घटाने का काम करेंगे, तो घटाने का काम जब भी करना है हमको ये फाइव एक्स में फोर एक्स घटाना है, ठीक है। तो यहाँ घटाने की ज़रूरत नहीं है तो मुंह पे ही हो जाएगा। तो फाइव सॉरी एक्स हम लिख दिए, ये वाई होगा, ठीक है, एम एक्स लिख दिए तो कोई टेंशन नहीं, रूल तो वही है। तो फाइव वाई में हम फोर वाई घटाएंगे तो कितना वाई बचेगा, एक ही वाई बचेगा ना, एक ही वाई बचेगा। तो आप एक वाई ऐसे लिख सकते हैं, हाँ। तो आप इस एक को नहीं लिखेंगे क्योंकि एक कभी नहीं लिखा जाता है किसी भी वेरिएबल के साथ। अगर आप लिख भी दें तो गलत नहीं माना जाएगा, क्योंकि कहने का मतलब मेरा क्या है, एक वाई, एक वाई का मतलब एक ही वाई बचा हुआ है, तो एक ही वाई बचा हुआ है तो हमको एक लिखने की क्या ज़रूरत है। अगर हम एक नहीं भी लिखेंगे तो भी तो ये एक ही वाई कहलाएगा ना। ये थोड़ी, ये जो वाई लिखा हुआ है ये क्या है, इसको कोई थोड़ी कहेगा कि दस वाई है, दस गो वाई है ये, या तीन गो वाई है, है तो एक ही वाई ना। तो हमको अलग से एक लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। हमको अलग से लिखने की एक ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो हम एक वाई कभी भी किसी भी वेरिएबल के साथ वन कभी नहीं लिखते हैं, अगर लिख दें तो भी गलत नहीं माना जाएगा, ठीक है। लेकिन एक स्टैंडर्ड रूल यही है कि आप वेरिएबल के साथ वन ना लिखें, ठीक है। तो ये इससे तो निकल के आ गया माइनस वाई और बच गया ये प्लस नाइन एक्स, ठीक है। तो अब क्या, अब क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। क्यों कुछ नहीं होगा? क्योंकि ये जो है अलग वेरिएबल है और ये अलग वेरिएबल है, अलग अलग परिवार के दो लोग आ गए यहाँ पे, तो अलग अलग परिवार वालों में से कुछ भी हमको नहीं करना है, ठीक है। ये ऐसे ही रह जाएगा। ये चीज़ कब अप्लाई होगा? जोड़ या घटाव के मामला में, गुना भाग के मामला में ये चीज़ नहीं अप्लाई होगा। ये बात ध्यान रख लें, गांठ बांध के दिमाग में रख लें कि ये सिर्फ प्लस और माइनस के संदर्भ में ही यूज होगा, ठीक है। गुना भाग किसी के साथ भी कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी जाति का रहे, किसी भी फैमिली का रहे या किस कोई भी वेरिएबल रहे। दो अलग-अलग वेरिएबल को हम मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन प्लस माइनस हमेशा अपने अपने जैसे टर्म्स के साथ होगा, अपने अपने वेरिएबल के साथ, अपने अपने साइन के साथ, ठीक है, अपने अपने मतलब वेरिएबल के साथ होगा। अब अगला एग्जाम्पल लेते हैं, अगला एक एग्जाम्पल लिए, अगला आगे लिखते हैं। अगर हम लिखे टेन एक्स एक चीज़ और, एक चीज़ और आपको बताना है, ये चीज़ भी बहुत इम्पोर्टेंट है। कहने का मतलब आप पढ़ रहे हैं तो हर एक ऑथेंटिक पढ़ाई पढ़ें, मतलब सटीक पढ़ें। ये देखिए यहाँ पे जो वेरिएबल है हम हमेशा छोटा लिख रहे हैं कोई भी डिजिट से, ठीक है, डिजिट से हमेशा छोटा लिखें वेरिएबल, ठीक है। इसका फ़ायदा है, इसका इस कारण मैथ गलती हो जाता है, ठीक है। तो आप जो मैं बता रहा हूँ वो करें, कैसे गलती होता है वो आगे आपको समझ में आएगा। शायद ये चीज़ तब आपको समझ में आएगा जब आप किसी को पढ़ाएंगे, तो देखेंगे कि इस कि दोनों का अगर एक ही साइज का लिख दिया है, वेरिएबल भी उतना ही बड़ा लिखा है और नंबर भी वही बड़ा लिखा है, उतना ही बड़ा लिखा है, तो कभी-कभी वो गलती कर बैठेगा, ठीक है। गलती क्या कर बैठेगा कि अगर उतना ही साइज का लिखिएगा तो कितना कोई एक्स कैसे लिखा जाता, लिखते हैं पता है, ऐसे करके हमने एक्स ऐसे लिखा, कितना को कोई, कोई एक्स ऐसे लिखाता है। तो क्या होता है अगर छोटा लिखें नाइन एक्स तो समझ में आता है कि नाइन एक्स है, वही नाइन के बराबर में ये गुना लिखा जाएगा, ये मतलब एक्स लिखा जाएगा तो लोग समझ लेते हैं गुना है, ठीक है, गुना है तो जो लिखा है वही आगे जाके फंस जाता है, आगे उसी को गुना मान बैठता है और गुना वाला काम कर देता है, ठीक है। और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं, तो आपको जैसे एक्सपीरियंसिव लोग बताते हैं उस मुताबिक चलें। हाँ, तो अगला एग्जांपल लेते हैं। अगर रहे ten x minus three a, ठीक है, ए भी ले सकते हैं, अलग अलग वेरिएबल, वेरिएबल क्या आप समझ ही रहे होंगे, ए बी सी डी कुछ भी ले, प्लस प्लस फोर वाई, ठीक है, प्लस टू ए, ठीक है, माइनस फाइव एक्स, ठीक है, माइनस सेवन वाई। ये है हमारा क्वेश्चन। इसको कैसे बनाएंगे, कैसे बनाएंगे? अपना अपना वेरिएबल का जो फैमिली है उसको एक साथ कर देंगे। तो चलिए ये एक्स शुरू में है तो एक्स वाला फैमिली को एक साथ कर देते हैं, तो ये एक्स रहा और ये एक्स रहा, तो इसको एक साथ कर देंगे तो टेन एक्स, ठीक है, और माइनस फाइव एक्स, चिन्ह कभी नहीं बदलेगा, फाइव एक्स का चिन्ह माइनस है तो माइनस ही रहेगा, और अब ए है तो माइनस थ्री ए और यहाँ पे उसका फैमिली वाला है तो इसको ले आएंगे तो हो जाएगा प्लस टू ए, ठीक है, प्लस टू ए, ए ए वाला को एक साथ कर रहे हैं हम, ए वाला एक साथ हो गया। अब हम वाई वाला को एक साथ करते हैं, प्लस फोर वाई, ठीक है, माइनस सेवन वाई, ठीक है, ये लिख दिया। अब इसको बनाते हैं, बनाने का तो कोई टेंशन ही नहीं है, जो रूल है रूल के मुताबिक अब बनाते चले जाएं। तो बड़ा में छोटा को घटा रहे हैं तब कोई टेंशन नहीं, यानी कि दस एक्स में फाइव एक्स को घटाएंगे तो फाइव एक्स ही बचेगा। अगर यही फाइव एक्स जैसे टेन एक्स और माइनस फाइव एक्स है तब तो आप दिमाग में कर लिए फाइव एक्स लिख दिए, लेकिन यही चीज़ अगर आप इस तरह से लिखा रहता, पलट के लिखा रहता कि फाइव एक्स, ठीक है, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, आ, ये ये माइनस फाइव एक्स इधर रहेगा और ये टेन एक्स यानी कि टेन एक्स का आ, ये प्लस टेन एक्स ऐसे रहेगा, इधर लिखा रहेगा। तो आपको क्या करना है, करिएगा तब आप फिर रूल याद करिएगा, क्यों इधर छोटा आ गया ना, आ, छोटा आ गया इधर लेफ्ट साइड में, इधर जो छोटा आ गया, शुरू में छोटा आ जाएगा तो आप रूल के मुताबिक चलें तो आप कभी गलती नहीं करेंगे। क्या कि एक तरफ माइनस आ गया दूसरी तरफ प्लस आ गया तो चिन्ह लिखाएगा प्लस का, काम होगा जो आ, काम होगा घटाव का। अगर एक तरफ माइनस है दूसरी तरफ प्लस है तो चिन्ह लिखाएगा जो बड़ा है, ये बड़ा है तो इसका चिन्ह लिखाया और काम होगा घटाव का, घटेगा तो टेन एक्स में फाइव एक्स घटा देंगे तो फाइव एक्स बचेगा, ठीक है। तो ये फाइव एक्स ही आया है, वहाँ भी फाइव एक्स ही आया है, इसको हटा देते हैं। हाँ तो यहाँ तो फाइव एक्स हो गया। अब आगे ए वाला काम, आगे आगे ए वाला काम, ए का क्या है, देखिए यहाँ पे क्या है कि एक तरफ माइनस का साइन है, एक तरफ माइनस का साइन है और दूसरी तरफ प्लस का साइन है, है ना। यहाँ पे देखिए एक तरफ माइनस का साइन है, दूसरी तरफ प्लस का साइन है, ठीक है। तो आप क्या करिएगा, रूल के मुताबिक चलें। अगर एक तरफ माइनस दूसरी दूसरी तरफ प्लस रहे तो चिन्ह लिखाएगा जो सबसे बड़ा है, यानी ये बड़ा है, थ्री ए बड़ा है तो थ्री ए का चिन्ह हो गया माइनस, काम होगा घटाव का, यानी कि थ्री ए में हम टू ए घटाएंगे तो बच जाएगा कितना, एक ए, वन ए बच जाएगा। तो वन ए नहीं लिखते हैं, सिर्फ ए लिखा जाता है। अब आइए वाई में, तो वाई में भी चूँकि इधर छोटा है, छोटा है तो आप रूल के मुताबिक चलें, या इसका रूल, ये जो रूल छोटा रहे या बड़ा रहे कभी भी आप अप्लाई करेंगे तो वही बात होगा, ठीक है। तो हम इसलिए यहाँ पे रूल अप्लाई करने का क्योंकि ये छोटा है तो आ, ये यहाँ पे क्या था, बड़ा था, यहाँ यहाँ पे बड़ा था तो हम कुछ रूल बताए नहीं बताए, क्योंकि बड़ा में छोटा घटाते हैं तब तो कोई टेंशन ही नहीं है, घटा देंगे आराम से। यहाँ पे अब देखिए वाई वाला में फोर वाई प्लस में सेवन वाई माइनस में, ठीक है। तो रूल क्या है, अगर एक तरफ प्लस रहे और दूसरी तरफ माइनस रहे तो क्या होगा, बताइए, बोलते जाइए, इसी तरह से आपको याद भी हो जाएगा। अगर एक तरफ प्लस है दूसरी तरफ माइनस है तो क्या होगा, हाँ तो बताइए, इस अगर एक तरफ प्लस है दूसरी तरफ माइनस तो क्या होगा, तो जो बड़ा है उसका साइन लिखा जाएगा, ठीक है। तो सेवन वाई बड़ा है तो इसका साइन हो गया माइनस, तो माइनस लिख दिया। काम होगा घटाव का, तो घटाएंगे तो जब भी घटाएंगे तो बड़ा वाला में छोटा वाला घटा देंगे, यानी कि सेवन वाई में फोर वाई घटाएंगे। तो ये हम जानते हैं, इसको हमको लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। ये हम जानते हैं कि सेवन वाई में फोर वाई घटाएंगे तो कितना वाई बचेगा, थ्री वाई बचेगा, तो ये गया थ्री वाई, ठीक है। तो अब आगे क्या होगा, अब आगे क्या होगा, आगे कुछ भी नहीं होगा। क्यों कुछ भी नहीं होगा? क्योंकि जितना भी टर्म्स दिया गया है उन सारे टर्म्स में अलग अलग तरह का वेरिएबल है, है कि नहीं। इसमें एक्स वाला वेरिएबल है, इसमें ए वाला वेरिएबल है, इसमें वाई वाला वेरिएबल, अलग अलग तरह का वेरिएबल है, ठीक है। तो जब भी जोड़ या घटाव होता है तो अपने अपने फैमिली वाले वेरिएबल के साथ होता है, अपने अपने तरह के वेरिएबल के साथ होता है। कभी भी अलग अलग वेरिएबल के साथ जोड़ने या घटाने का काम नहीं होता है, ठीक है। तो चूँकि अब हमको एक तरह एक ही जैसा कोई भी वेरिएबल नज़र नहीं आ रहा है तो अब हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं और हमारा आंसर हो गया यही, ठीक है, यही हमारा आंसर हो गया। अब लोग इसी चीज़ में कंफ्यूज रहते हैं, पता ही नहीं कि हम ये जो हिसाब जो है, जो मैथ हम बना रहे हैं वो बना भी या अभी और भी बनाना बाकी है। यानी कि स्टूडेंट को पता ही नहीं होता है कि इतना तक जो काम किए हैं यहीं तक काम होगा या और भी आगे काम होगा, तो उसको पता ही नहीं रहता है। तो आगे आगे भी कुछ दिमाग लगा देता है, बराबर लिख के आगे भी कुछ कुछ अपना अपना दिमाग लगा लगा के लिख देता है, ठीक है। कंफ्यूज होते रहता है कब बनेगा कब बनेगा कैसे बनेगा, अपने ही दिमाग लगा के कुछ से कुछ खोज करके कुछ से कुछ लिख देता है और अपने ढंग से आंसर बना देता है, तो वैसे लोग गलत हो जाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, अगला अगला अलग तरह का कॉन्सेप्ट अगले वीडियो में लेके आएंगे। और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर आप नए हैं मेरे इस वीडियो पे तो आप पिछले वाले वीडियो जाके देखें, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो पिछले वाले वीडियो देखें।
IDEAL APPROACH का चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है। उतना वहाँ पे सारा वीडियो आपको मिल जाएगा और वो सारे वीडियो देखें, तब आप यहाँ तक आएँ, तब आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। क्योंकि सब सारे टीचर्स का पढ़ाने का अलग-अलग तरीका है, तो मेरा अपना तरीका है। तो चूँकि आप यहाँ पे अगर नए आए हैं तो मेरा तरीका हो सकता है आपको समझ में नहीं आए, तो आप अगर शुरू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा और अच्छा कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।